तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो, इसमें क्या कहा जा रहा है। यहाँ कहा जा रहा है एक कॉयल है जिसके पास रेजिस्टेंस 30 ohm है और inductive reactance XL 20 ohm है, जब पचास फिफ्टी फ्रीक्वेंसी है। हम सबको पता है ये this is the case first, ये क्वेश्चन का कंडीशन पार्ट फर्स्ट है। पार्ट टू में ये कह रहा है कि इफ जो मैं सोर्स को बदल दूं, ऑब्वियसली जैसे ही सोर्स बदलोगे तो एक्सएल ओमेगा पे डिपेंड करता है, ये 20 नहीं रहेगा, ये चेंज हो जाएगा, ठीक ना। तो अब करंट इसमें कितना फ्लो हो रहा है उस चीज़ की हमें कैलकुलेशन करना है, ठीक ना। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन है वो दो पार्ट में हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। पहला जो पार्ट है एक कॉयल है, अब वो कोई भी कॉयल होता प्योर तो होता नहीं, तो उसमें रेजिस्टेंस होता है, मैं रेजिस्टेंस को बगल में ड्रॉ करता हूँ और ये मैं एसी के सोर्स से कनेक्ट कर दिया, this is the case first. तो ये 30 ohm का ये वाला है और यहाँ से जो एक्सएल है, यहाँ पर जो एक्सएल है वो और ये 20 ohm है, ठीक है ना। अब ये जो एसी की जो फ्रीक्वेंसी यहाँ पे लगाई गई है दिस इज़ 50 हर्ट्स, ठीक है ना। तो this is the part first, ये जो है वो केस फर्स्ट है क्वेश्चन का। केस टू में कहता है कि अगर मैं इसी में फ्रीक्वेंसी बदल देता हूँ, ये इंडक्टर अपना वही रहेगा और उसकी रेजिस्टेंस, ऑब्वियसली रेजिस्टेंस जो है वो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड नहीं करती है। यहाँ से मैंने एक, अ, V R M S 20 volt का लगा दिया, वी आर एम एस, ठीक ना, नहीं बताया तो वी आर एम एस लेते हैं, 20 वोल्ट का लगा दिया और हंड्रेड, हंड्रेड एच एफ की फ्रीक्वेंसी लगा दिया। तो जो रेजिस्टेंस था वो तो अभी भी 30 पे ही रहेगा क्योंकि वो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड नहीं करता प्यारे बच्चों, ये फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड नहीं करता तो अभी भी 30 ही होगा, ठीक है। लेकिन ये एक्स एल बदल होगा, ये एक्स एल डैश हो गया होगा। तो ये पूछ रहा इस वाली सर्किट में अब कितनी करंट ऐसे फ्लो हो रही होगी, उस करंट की मुझे कैलकुलेशन करनी है। तो current is equal to V R M S voltage upon इस सर्किट की जेड रेजिस्टेंस, ठीक है। तो यहाँ से वी आर एम एस अपने पास 200 दिया है, अगर मैं जेड इस सर्किट का निकाल लेता हूँ तो मेरा प्रॉब्लम यहाँ से हो जाएगा। This is the equation number first. तो जेड कैसे निकालूँ, यहाँ से जेड निकाल, इस सर्किट का जैसे ही जेड निकालने जाओगे तो क्या जरूरत पड़ेगा, एक्स एल डैश का स्क्वायर प्लस आर का स्क्वायर अंडर रूट, ठीक है ना। तो जैसे यहाँ से एक्स एल डैश का स्क्वायर प्लस आर तो 330 का स्क्वायर, मतलब अब मुझे एक्स एल डैश निकालना पड़ेगा। तो एक्स एल डैश दोनों केस में ले, एक्स एल इक्वल टू होता है omega L, omega is equal to 2 pi frequency. अब मैं इसको पहले सर्किट के लिए लगाऊं तो एक्स एल 20 है और ये 2 पाई और यहाँ से जो फ्रीक्वेंसी है आ, हाँ 50, चलो इसको अभी ऐसे ही रहने देते हैं। This is the equation number of case first के लिए एक्स एल है। केस टू के लिए जो एक्स एल आ जाएगा, XL dash 2 pi frequency L, हाँ एल तुम्हें यहाँ से पता नहीं है, चलो तो ये two pi frequency F dash यहाँ से आ जाएगा। तो अगर मैं दोनों में डिवाइड कर देता हूँ तो X L dash upon X L की जो वैल्यू आ जाएगी यहाँ से two pi frequency F dash upon two pi frequency actual, तो ये ख़त्म हो गया। तो यहाँ से एक्स एल डैश की जो वैल्यू दिखेगी वो आ जाएगी frequency F dash upon frequency multiplied by X L actual. Final जो frequency है वो हंड्रेड है और इनिशियल frequency फिफ्टी था, और यहाँ से एक्सएल यहाँ पे दिया हुआ है ट्वेंटी बच्चों, तो ये टू टाइम्स यहाँ से कट जाएगा, तो ये आ जाएगा फोर्टी ओम। जो एक्सएल डैश आ गया वो आ गया फोर्टी ओम। तो अगर एक्सएल अपने पास फोर्टी यहाँ से दिख गया तो जैसे ही मुझे एक्सएल दिख गया वैसे ही नेट रेजिस्टेंस इस जो सेकंड केस का है वो पता चल जाएगा। तो यहाँ से Z is equal to यहाँ से फोर्टी का स्क्वायर प्लस थर्टी का square Z of the second case की सर्किट का, यहाँ से इस वाले में वैल्यू रख दिए थर्टी, तो यहाँ से आ जाएगा थर्टी का स्क्वायर और यहाँ से फोर्टी का स्क्वायर, मतलब ये आ जाएगा टेन बाहर ले लिए और सिक्सटीन प्लस नाइन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, मतलब फाइव दैट फिफ्टी आ जाएगा यहाँ से फिफ्टी ओम। तो अब करंट की वैल्यू अगर निकालोगे, करंट तुम यहाँ से कैलकुलेट करना चाहोगे तो current I is equal to voltage upon resistance की वैल्यू, तो वोल्टेज अपना टू हंड्रेड तो दिया हुआ था और यहाँ से फिफ्टी निकाल लिए जेड, ठीक ना, तो ये इसको काट दिया और ये फोर एम्पियर फाइनल जो है करंट फ्लो हो रहा है, that is a final solution, that is B option सही है। Thank you.